तो दोस्तों आज की क्लास पॉलीगन के विकरणों के बारे में कि पॉलीगन के विकरण कैसे कैसे निकालेंगे इस प्रकार के प्रस्त भी कई बार पूछे जाते हैं और बहुत अच्छा टोपिक भी है और अक्सर सीटेट, यूपीटेट, आलप, आरारवी एंड बैंकिंग स सेक्टर में कभी पूछ लेते हैं और सी टेट यूपी टेट में 100% एक नम्मर का कुछन आता ही आता है तो देखते हैं किस प्रकार हम निकालते हैं बहुज के विकर्ण आज की किलास है हमारी बहुज के विकर्ण तो इसका फॉर्मूला है एन एन माइनस थिरी वट्टे दो यह फॉर्मूला अपने को रटना है मालो उसने यह दे दिया बर्ग इसमें पूछे इसमें बिकर्ण कितने है तो मैं आपको बता देता हूँ तो एन कितना हमारे इसमें 4,4 पुट कर दें, 4,4-3 बट्टे,2,2 से 4 दो बबर गया,2 इंटू 1 बरावर 2, कितनी आगी बिकर्ण इसमें दो विकांड आ गें तो ये G था अब अगला अगला क्या है कि मालों ये उसने बोल दिया पंचु भूल अ सब्सक्राइब कर्फी कि ये अंध़ न ये हो सकता हैً है करिए ये हो सकता है तो इसमें कितने विकांड बनेंगे व्म हमें देखना है ठीक है तो वो तो कैसे निकालेंगे एन वरावर पांच है तो इन तु पांच इन टु पांच मानस तीन बट्टे दो बबावर पांच इन टु दो बट्टे दो एक वार यानि एन पिकण केतने बनेंगे इसमें पाँच ऐसी छे आकरतियों का हो उसका भी ऐसी निकाल लेंगे तो केतने पिकण बनेंगे ये तो आपको समझ में आई गया होगा अब इसके उपर किस प्रकार से प्रसन पूछे जाते हैं हम वो प्रसन देखते हैं और उन प्रसनों के माद्य हम से समझेंगे तो ये कुछसन है किसी बहुज के विकणों की संख्या 44 है तो बहुज के संख्यां की बुजा कितनी होगी बुजा एन परावर पूछा है उसने कैसे निकालेंगे तो देखिए फोरुमला हमें पता होना चाहिए एन एन माइनस 3 कितने हैं 44 तो कैची की उना कर देंगे पहले इसकी कर लो एक से कोई फरक नहीं पड़ेगा एन स्केर 3 एन इक्वल्स टू अठासी चावालीज दूनी अठासी एन स्केर माइनस 3 एन माइनस 88 एक्वल्स टू जीरो इसके कुडन खंड में निकालने हैं तो इसका भी मैं एक वीडियो बना के दोंगा आपको कैसे कुडन खंड निकालते हैं अभी पता देते हैं इसके साथ में एन के साथ में कितनी संक्या एक यहां कितनी हैं 88 इसकी उना कर लेते हैं कितना हुए 88 तो इसके फैक्टर करते हैं ऐसे दो पार्ट में तोड़ते हैं कि आप जैसे यह गटाने पर 3 बच्चे उन ऐसे तोड़ते हैं इसको तो इसका तक 11 और 8 1188 1160 गया 3 तो एन स्केर माइनस 11N माइनस पिलस 8N माइनस 88 ठीक है तो यह हमने तोड़ दिये इसमें से इसको घटा होगे तभी तो माइनस तीन अन बनेगा अब N common ले लो N माइनस 11 और इधर ले लो प्लस 8 तो N माइनस 11 ये दोनों सेम हो गई तो यह common ले लेंगे N माइनस 11 तो इधर क्या बचा N उदर बचा 8 तो एक ये हो गया और एक ये हो गया ठीक है जीरो अब N बरावर N minus 11 बरावर 0 N बरावर 11 एक तो यह आ गया दूसरा N plus 8 बरावर 0 N बरावर plus 8 minus 8 यह minus का आ गया लेकिन यह valid नहीं है क्योंकि यह minus में है तो plus वाली को हम ले लेंगे तो हमारे बिकरणों की संख्या कितनी है बुझाओं की संख्या तो उसमें बुझाओं की संख्या कितनी हमारी 11 है यह हमारा answer है तो आई ओप की आपको समझ में आ गया होगा और पॉलिगन मेरे साब से लगवा कंप्लीट हो गया और कोई अगर आपको doubt है तो comment box में comment करें कोई question है आपसे नहीं हो पा रहा है comment box में दें तो मैं solve करके आपको दूँँगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार